कल opposition के जो floor leaders हैं सब की meeting हुई और unanimous था कि आज हमें NEET का जो issue है उस पे discussion चाहिए हिंदुस्तान के students से मैं कहना चाहता हूँ ये आपका issue है और हम सब को लगता है इंडिया गटबंदन को लगता है कि आज सबसे जरूरी बात आपकी है क्योंकि आप हिंदुस्तान के भविश्य हो तो हमें लगा कि यहाँ पे Parliament House में NEET पे discussion हो और उसके बाद Presidents address हो पाए और मैं request करता हूँ प्रधान मंत्री जी को कि यह युवाओं की issue है और अच्छी तरह प्यार से discussion होना चाहिए respectfully discussion होना चाहिए हम respectfully करेंगे आप भी discussion में join कीजिए आप भी भाग लीजिए और respectfully क्योंकि यह युवाओं का मामला है तो हम चाहते हैं युवाओं को message मिले घबराय हुए हैं उनको यह नहीं मालूम की क्या होने वाला है NEET में तो Parliament से message जाना चाहिए उनको भरोसा मिलना चाहिए कि हिंदुस्तान की सरका और हिंदुस्तान का opposition एक साथ मिलकर students की बात करना है तो यह यह आपको बताना चाहिए तो यह आपको बताना चाहिए उस पे discussion चाहिए हिंदुस्तान के students से मैं कहना चाहता हूं यह आपका issue है और हम सब को लगता है इंडिया गटबंदन को लगता है कि आज सबसे ज़रूरी बात आपकी है क्योंकि आप हिंदुस्तान के भविशे हो तो हमें लगा कि यहाँ पे Parliament House में नीट पे discussion हो और उसके बाद President's address हो पाए और मैं request करता हूँ प्रधान मंत्री जी को कि यह युवाओं की issue है और अच्छी तरह PR से discussion होना चाहिए respectfully discussion होना चाहिए हम respectfully करेंगे आप भी discussion में join कीजे आप भी भाग लीजे और respectfully क्योंकि यह युवाओं का मामला है तो हम चाहते हैं युवाओं को message मिले घबराये हुए हैं उनको यह नहीं मालूम की क्या होने वाला है नीट में तो Parliament से message जाना चाहिए उनको भरोसा मिलना चाहिए कि हिंदुस्तान की सरका और हिंदुस्तान का opposition एक साथ मिलकर students की बात करते हैं तो यह यह आपको बताना चाहिए सर परिक्षा स्थाकित करने करते हैं कल opposition के जो floor leaders है सब की meeting हुई और unanimous था कि आज हमें NEET का जो issue है उस पे discussion चाहिए हिंदुस्तान के students से मैं कहना चाहता हूं यह आपका issue है और हम सब को लगता है इंडिया गटबंदन को लगता है कि आज सबसे जरूरी बात आपकी है क्योंकि आप हिंदुस्तान के भविश्य हो तो हमें लगा कि यहाँ पे Parliament House में NEET पे discussion हो और उसके बाद President's Address हो पाए और मैं request करता हूँ प्रधान मंत्री जी को कि यह युवाओं की issue है और अच्छी तरह PR से discussion होना चाहिए respectfully discussion होना चाहिए हम respectfully करेंगे आप भी discussion में join कीजे आप भी भाग लीजे और respectfully क्योंकि यह युवाओं का मामला है तो हम चाहते हैं युवाओं को message मिले घबराय हुए हैं उनको यह नहीं मालूम की क्या होने वाला है नीट में तो Parliament से message जाना चाहिए उनको भरोसा मिलना चाहिए कि हिंदुस्तान की सरकार और हिंदुस्तान का opposition एक साथ मिलकर